हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा छठी जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 32 कराऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 28 October 2021। आज की वर्कशीट में हम चतुर्भुज और उसके प्रकार के बारे में जानेंगे। लास्ट वर्कशीट में हमने त्रिभुज और उसके प्रकार जाने थे, है ना। तो जैसे त्रिभुज जो है वो तीन भुजाओं वाला एक बहुभुज होता है, ऐसी चतुर्भुज जो है वो चार भुजाओं वाला एक बहुभुज होता है, जिसमें चार भुजाएं और चार कोण होते हैं, ठीक है। और उसके बाद उसके कुछ प्रकार आपको बता रखे हैं, वो जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर अपनी वर्कशीट। देखो यहाँ पर लिखा है चतुर्भुज एक बहुभुज है जिसकी चार भुजाएं होती हैं, पी क्यू आर एस एक संबंधित चतुर्भुज है। कह रहे चतुर्भुज एक वो बहुभुज है जिसकी चार भुजाएं होती है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पर ये चार भुजाएं बनी हुई हैं, ठीक है। अब इसकी चार भुजाओं का नाम अगर पूछा जाए तो कौन कौन सा है, एक पी एस है, एक एस आर है, एक आर क्यू है और एक पी क्यू है, ठीक है। अब जब इसकी चार भुजाएं तो इसके चार क्या होंगे, कोण होंगे। कौन कौन से कोण है चार इसके, कोण पी है, एक कोण एस है, एक कोण आर है और एक कोण क्यू है, ठीक है ना। अब इसकी जो विपरीत भुजाएं होती हैं, विपरीत भुजाएं मतलब आमने सामने वाली भुजाएं, दो जोड़े होते हैं वो। कौन कौन से दो जोड़े होते हैं वो, पी एस के सामने है क्यू आर, तो पी एस और क्यू आर एक जोड़ा बन जाएगा। अब पी क्यू के सामने है एस आर, तो पी क्यू और एस आर एक जोड़ा बन जाएगा, ठीक है। ये विपरीत भुजाएं हैं इसकी। उसी तरीके से इसकी कुछ ऐसी भुजाएं होती हैं जिन्हें बोलते हैं आसन भुजाएं, मतलब एक के साथ एक। अब वो कौन कौन सी होती है, जैसे पी एस के साथ आप लोगे, यहाँ पर पी एस है, ठीक है, तो पी एस और आपके पास एस आर, ये एक हो गया, ठीक है, और एस आर और क्यू आर एक हो गया, ठीक है ना। अब उसके बाद यहाँ पर एस आर और क्यू आर हो गया, क्यू आर के साथ हो जाएगा यहाँ पर पी क्यू, और पी क्यू के साथ यहाँ पर क्या हो जाएगा पी एस। इन्हें बोलते हैं आसन भुजाएं, जो एक के बाद एक होती हैं, ठीक है। उसके बाद अब भुजाएं हो गई, अब बात करते हैं कोणों की। तो ऐसी जैसी विपरीत भुजाएं हैं ना, वैसी विपरीत कोण भी होते हैं। तो इसके सामने वाला कोण कौन सा है, आर, तो कोण पी और कोण आर और कोण एस और कोण क्यू, इन्हें बोलते हैं विपरीत कोण, ठीक है। उसी तरीके से आसन कोण भी होते हैं, वो कौन से होते हैं, एक के बाद एक। जैसे कोण पी के साथ कोण एस ले लो, और कोण एस के साथ आप कौन सा लोगे, कोण आर लोगे, और कोण आर के साथ क्या लोगे आप, कोण क्यू लोगे, और कोण क्यू के साथ आप क्या लोगे, कोण पी लोगे। एक के बाद एक लेते रहो, जोड़ा बनाते रहो एक एक का, ठीक है। तो समझ में आया चतुर्भुज क्या है, क्या इसकी कितनी भुजाएं होती हैं, कितने कोण होते हैं, विपरीत भुजाएं कौन सी होती है, विपरीत कोण कौन से होते हैं, आसन भुजाएं कौन सी होती है, आसन कोण कौन से होते हैं, ठीक है। चलिए अब इसके प्रकार के बारे में जानते हैं। तो देखो यहाँ पर कुछ प्रकार लिखे हैं। सबसे पहला लिखा है आयत। आयत वो आपके पास चतुर्भुज होता है यहाँ पर, जिसकी जो सारे जो कोण होते हैं वो बराबर होते हैं 90 डिग्री के, और इसकी जो विपरीत भुजाएं होती है ना वो बराबर होती हैं, ठीक है। अब वर्ग जो दूसरा आपके पास चतुर्भुज है वो कौन सा होता है, इसके सारे कोण तो 90 डिग्री होते ही होते हैं, साथ साथ इसकी सारी भुजाएं भी जो है वो बराबर होती हैं, ठीक है। उसके बाद समांतर चतुर्भुज, ये वो चतुर्भुज होता है जिसकी विपरीत भुजाएं जो है, आमने सामने वाली भुजाएं जो है वो बराबर भी होती है और समांतर भी होती है।
ठीक है, उसके बाद सम चतुर्भुज की कह रहे हैं आपसे। सम चतुर्भुज क्या होता है? ये वो चतुर्भुज होता है जिसकी सारी भुजाएं बराबर होती हैं, जैसे वर्ग की होती है, लेकिन वर्ग में सारे कोण 90 डिग्री होते हैं, सम चतुर्भुज में सारे कोण 90 डिग्री नहीं होते हैं। ठीक है, सिर्फ इसकी भुजाएं बराबर होती हैं। ठीक है, उसके बाद समलंब चतुर्भुज कह रहा है, ये वो चतुर्भुज होता है जिसकी विपरीत भुजाओं का एक ही जोड़ा समांतर होता है। जैसे समांतर चतुर्भुज में तो दोनों जोड़े होते हैं, ये वाले भी बराबर और समांतर है, ये भी बराबर और समांतर है, लेकिन समलंब चतुर्भुज में सिर्फ एक ही जोड़ा होता है समांतर, दोनों जोड़े नहीं होते। ठीक है, तो ये सारे जो आपके पास प्रकार दे रखे हैं किसके, चतुर्भुज के, ये आपको अच्छे से याद करने हैं और इनके गुण भी याद करने हैं। ठीक है, आप कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, देखो यहाँ पर कह रहा है मिलान करें, सभी चार कोण बराबर हैं और 90 डिग्री के हैं, तो किसके होते हैं, 90 डिग्री के, वर्ग के और आयत के। आयत तो यहाँ दे ही नहीं रखा, वर्ग दे रखा है, तो फर्स्ट यही है। सभी चार भुजाएं बराबर है, तो समचतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर होती हैं। विपरीत भुजाओं की एक ही जोड़ी समांतर है, ये समलंब चतुर्भुज में था हमारे पास, है ना। और उसके बाद कह रहा है विपरीत भुजाएं बराबर भी और समांतर भी हैं, तो वो कौन सा होता है, समांतर चतुर्भुज होता है। तो पहला तो बहुत आसान था। दूसरा करते हैं, दिए गए चतुर्भुज का नाम दें और लिखें। पहले इसे आप नाम दे दो, तो मैंने ए बी सी डी दे दिया, आप कुछ भी दे सकते हैं। इसकी आसन भुजाएं लिखनी है, मतलब एक के बाद एक वाली भुजाएं, है ना। तो देखो ए बी के साथ कौन सी भुजा आ जाएगी, बी सी, उसी के साथ साथ चलाते रहो। फिर बी सी के साथ कौन सी भुजा आ जाएगी, सी डी। फिर सी डी के साथ कौन सी भुजा आ जाएगी आपके पास, ए डी। और ए डी के साथ कौन सी भुजा आ जाएगी आपके पास, ए बी। ठीक है, दूसरे में कह रहा है इसके आसन कोण लिखो, तो कोण ए के साथ कोण बी होगा, कोण बी के साथ कोण सी होगा, कोण सी के साथ कोण डी होगा और कोण डी के साथ कोण ए होगा। यही होगा, ए के साथ बी हो जाएगा, बी के साथ सी हो जाएगा, सी के साथ डी हो जाएगा, डी के साथ जो है वो ए हो जाएगा। ठीक है, तो ये थी आपके पास आज की वर्कशीट जिसमें हमने चतुर्भुज और उसके प्रकार के बारे में जाना। कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट वर्कशीट नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.